पाँच दिनों तक चले बिहार विधानमंडल मानसून सत्र के दौरान बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के विवादित बयान ने न केवल बिहार को बल्कि पूरे देश की राजनीति को हिलाकर रख दिया है। जनसंख्या नियंत्रण को लेकर जिस तरह से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने महिलाओं के प्रति अपशब्द भाषा का प्रयोग किया था, उसके बाद से लगातार बिहार के मुख्यमंत्री की चारों ओर आलोचना हो रही है। बता दें कि 7 नवंबर 2023 को आरक्षण बिल पेश किए जाने पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सदन में बोलने के लिए खड़े हुए थे, मगर वह बोलते-बोलते जनसंख्या नियंत्रण को लेकर महिलाओं पर ऐसी बातों को बोल गए कि जिसके बाद से उनकी कड़े शब्दों में निंदा और आलोचना चारों ओर होने लगी। जिसके बाद बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार विधानमंडल मानसून सत्र में बयान देने के ठीक दूसरे दिन इसके लिए माफी भी मांगी। इतना ही नहीं, जैसे ही नीतीश कुमार द्वारा इन शब्दों का प्रयोग किया गया, उसके बाद से ही वह सोशल मीडिया सहित इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया की सुर्खियां बन गए। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार यहीं नहीं रुके, उन्होंने एक बार फिर से अपना चिर परिचित अंदाज देते हुए बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी को भी भरी सदन में तू तड़ाक करते हुए डांटने की कोशिश की। इसके बाद यह खबर भी मीडिया की सुर्खियों में बनी रही। बिहार के मुख्यमंत्री द्वारा लगातार विवादित बयान देने का सिलसिला यूं ही जारी था, जिसका जिम्मेदार बिहार के मुख्यमंत्री अब मीडिया को मान रहे हैं और उन्होंने हर सरकारी प्रोग्राम में मीडिया की एंट्री को बंद कर दिया है। साथ ही साथ उन्होंने मीडिया से दूरी भी बना ली है। आज पूरा देश भारत के भूतपूर्व प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की 134वीं जयंती मना रहा है। इसी क्रम में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज राजधानी Patna के बेली रोड स्थित नेहरू पार्क में स्थापित भारत के भूतपूर्व प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की आदमकद प्रतिमा पर श्रद्धा सुमन एवं पुष्पांजलि करने पहुंचे, जहां मीडिया कर्मियों को अंदर जाने की इजाजत नहीं थी। पुष्पांजलि के बाद जैसे ही बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार वापस अपनी गाड़ी में बैठने के लिए आए तो वहां मौजूद तमाम मीडिया कर्मियों ने नीतीश कुमार से बात करने की कोशिश की, मगर बिहार के मुख्यमंत्री मीडिया कर्मियों से दूरी बनाए रखना ही उचित समझ रहे थे और उन्होंने मीडिया कर्मियों को झुककर प्रणाम करते हुए दूरी बनाए रखी और बिना एक शब्द बोले वहां से वापस चले गए।
सर काहे नाराज है सर? सर हम हम लोग को पट चलिए। तेजस्वी जी, तेजस्वी जी।
आगे आएंगे आएंगे।
ए, ए, कौन है जी आगे? ए, शॉर्ट बना है।
ना हो गल बा। चलिए। झाल है झाल लाए गाड़ी में।
चलिए खत्म कीजिए मामला।
घाट पर अलाउड नहीं है Media.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।